हाय फ्रेंड्स, आज हम दिखाएँगे कि कोई भी रिलीफ डाउनलोड करने के बाद उसको लेके कैसे हम थ्री डी टूल पाथ बनाते हैं। तो इधर हम एक पेज लेते हैं, 24 इंचेस बाई 36 इंचेस, फिर इसको हम मिलीमीटर में कन्वर्ट करके ओके कर देते हैं। फिर विंडो में जाके टाइल वर्टिकली करके दोनों व्यू को एक साथ देखते हैं और इधर से ओरिजिन सेट करके रख देते हैं कॉर्नर पे। अगर आप मिडिल पे चाहते हैं तो मॉडल सेट साइज इधर से आप ओरिजिन अपना हिसाब से सेट कर सकते हैं, ठीक है। ज़्यादातर लोग कॉर्नर से करते हैं, left side corner down, okay. फिर हम क्या करेंगे, रिलीफ में जाके इंपोर्ट ऑप्शन जो है इधर से हम थ्री डी को इंपोर्ट कर सकते हैं, पर बहुत सारे मशीन में मैंने देखा है कि इधर से इंपोर्ट करने से सॉफ्टवेयर हैंग हो जाते हैं। तो सबसे अच्छा तरीका जिससे सॉफ्टवेयर में कोई हैंग होने का प्रॉब्लम नहीं रहता है वो है इधर चले जाइए रिलीफ टूल के अंदर, इधर जाके जो डेस्कटॉप में आपका रखा हुआ है, तो मैं डेस्कटॉप में रखा हूँ, डेस्कटॉप सिलेक्ट करके ये जो थर्टी एम एम थ्री है इसको सिलेक्ट करके इधर ले लेंगे। फिर हम क्या करेंगे, इसको बंद कर देंगे और ये वाला सिलेक्ट करके एफ नाइन पेज के मिडिल में ऐसे एफ नाइन कर देंगे, फिर पेस्ट। देखिए ये आ गया। अभी सिंपल सा इसमें एक बॉर्डर देके हम काम करें, मतलब प्रिलिमिनरी स्टेज में जो लोग सीखते हैं उन लोगों के लिए। तो ये वाला जगह पे देख लीजिए, इसको सिलेक्ट करेंगे, इधर ऐसे चले जाएँगे, इधर जाके ये जो नोट एडिटर है, नोट एडिटर सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके अनग्रुप ऑल, ठीक है। अनग्रुप करने के बाद ये नोट एडिटर सिलेक्ट करके इस लाइन को हम आर प्रेस करके डिलीट कर देंगे, इधर भी आर प्रेस करके डिलीट कर देंगे। फिर ये वाला लाइन और ये वाला लाइन सिलेक्ट करके एकदम ऊपर तक लेके चले जाएँगे। कीबोर्ड में आप एरो प्रेस करेंगे तो ऐसे हो जाएगा।
ये ऊपर लेके चले गए, फिर इसको क्लोज कर देंगे इधर से। देखिए ये क्लोज हो गया। और नीचे दो डॉट जो है इसको भी डिलीट कर देंगे ताकि स्ट्रेट बन जाए। तो ये दोनों को सिलेक्ट करके डी प्रेस कर देंगे, ठीक है। अभी देखिए फिर इधर क्या करेंगे, राइट क्लिक करके shape editor point one merge high कर देंगे, मार्ज हो गया। अभी इसी लाइन को सिलेक्ट करके आप सिंपल सा टूल पाथ बना सकते हैं प्रैक्टिस करने के लिए। टूल पाथ में जाइए, इधर देखिए इनसाइड फिनिश डेप्थ पॉइंट फाइव सिलेक्ट करके एक सरफेस चेक करेंगे। तो ये जो शेप जेड है इसको 30 एम एम कर देते हैं। फिर सिलेक्ट टूल में जाके सिक्स एम एम मिल लेके इधर पॉइंट फाइव ओके। और मटेरियल थर्टी एम एम अगर काटना चाहते हैं तो कम से कम सिक्सटी एम एम का मटेरियल होना चाहिए। तो इधर सिक्सटी एम एम का मटेरियल ले लेंगे, ओके। नाउ इसके बाद क्या करना है, थ्री डी टूल पाथ पर तीस एम एम को डायरेक्ट थ्री डी से कटिंग नहीं करेंगे, उसमें बीट टूट जाएगा। तो इधर जेड रैपिंग करना पड़ेगा। सिलेक्टेड वेक्टर सिलेक्ट करके सिक्स एम एम एंड मिल लेंगे और इधर पाँच एम एम करके स्टेप डाउन देंगे तो पच्चीस एम एम रैपिंग हो जाएगा, पाँच एम एम बचा रहेगा। वो पाँच एम एम को बॉल नोज से फिनिशिंग करके हम ये कटिंग कंप्लीट करेंगे। तो ये रैपिंग कंप्लीट हो गया। रैपिंग का टूल पाथ जब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम टैपर बॉल नोज लेंगे। तो टैपर बॉल नोज एक्चुअली 1.5 लेंगे तो टूटने का चांस रह जाता है। थोड़ा मोटा मतलब तीन M M taper ball nose लीजिए क्योंकि ये बहुत बड़ा साइज है, दिक्कत नहीं होगा। तो इधर सिलेक्टेड वेक्टर सिलेक्ट करके इधर से तीन M M taper ball nose select कर लेंगे, पॉइंट फाइव ओके सिलेक्ट और सेटअप सेम नाउ ऑप्शन पे क्लिक। अभी सिमुलेशन चेक करेंगे। देखिए पहले सरफेस का सिमुलेशन, ठीक है, फिर जेड रैपिंग का सिमुलेशन हो गया। इसके बाद क्या करना है, ये जो फिनिशिंग का सिमुलेशन देख लीजिए।
ठीक है, तो इस तरह से आप अगर टूल पाथ बना के कटिंग करेंगे तो बेहतर रिजल्ट आएगा। Okay, thank you friends, best of luck.